Hey guys, welcome back to the Madrid Pundits, a channel for the Madridistas by the Madridistas and of the Madridistas. अगर आप इस चैनल पे नए हो भाई, चैनल को सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को लाइक करना एंड इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। भाई काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में बात करना है। सबसे पहले Kylian Mbappe के बारे में अपन बात करने वाले हैं। भाई एक चीज़ तो तय हो गई कि ये
सारे मिलके हमको पागल बना रहे हैं मादर चोत के बच्चे।
बिल्कुल भाई बिल्कुल यही बात है, ठीक है ना, because काफ़ी सारी डिफरेंट रिपोर्ट्स आ रखी है एंड कोई भी डायरेक्ट क्लेम नहीं कर रहा कि Kylian Mbappe ने ये बोला है PSG को या फिर Kylian Mbappe ने वो बोला है PSG को। तो एक बहुत ही ज़्यादा you know mixed opinions हो रखी है सारे ट्रांसफर र्यूमर्स के बारे में जो भी Kylian Mbappe के अराउंड सर्कुलेट हो रहा है। कोई कहता है Kylian Mbappe is demanding 240 million from his next club, कोई कहता है कि Kylian Mbappe को नहीं आना real Madrid, कोई कहता है Kylian Mbappe को PSG छोड़ना है। तो यहाँ पर इस समय ना एक बहुत ही बड़ी बिरयानी पुलाव बन रखी है एंड किसी को कुछ नहीं पता कि क्या होने वाला है, ठीक है। एट this very point कोई कुछ नहीं कह सकता एंड बस लोग मिल्क करना चाहते हैं views from using Kylian Mbappe's name, because honestly अगर हम देखें एम्बाप्पे ही बिगेस्ट स्टार है इस समय फुटबॉल में। अगर हम बात करें क्रिस्टियानो रोनाल्डो यूरोप में नहीं है, लियोनेल मेसी यूरोप में नहीं है, तो प्रैक्टिकली यूरोप में कौन बचता है? Kylian Mbappe. And now उसके लिए स्टेज पूरा तैयार हो चुका है for him to rule, for him to sit on the throne. लेकिन भाई एक चीज़ है जिसके बारे में मुझे आज बात करनी है, एक चीज़ है जो मैंने खुद ने नोटिस करी है एंड एक चीज़ है एक आर्टिकल में मैंने पढ़ी थी, ये था उसकी मम्मी के बारे में। अब मैं नहीं जानता कि अमाउंट या फिर फिगर्स कितने सही है, कितने you know उसके फेवर में है, लेकिन इतना मैं ज़रूर जानता हूँ भाई कि जो भी अमाउंट्स निकल कर आ रहे हैं वो बिल्कुल भी you know एकदम आउट ऑफ this world है, ठीक है, आप समझ ही नहीं पाओगे। न्यूज़ ये है कि Kylian Mbappe की जो मदर है फैज़ा लमारी, उनको क्लब्स के बारे में, उनको प्लेयर एजेंट्स के बारे में, उनको ट्रांसफ़र फीस के बारे में एज सच कोई आइडिया नहीं है, लेकिन उसको आइडिया पैसों के बारे में है एंड Kylian Mbappe को वो अब तक 500 मिलियन इन मनी कमा के दिलवा चुकी हैं। ये न्यूज़ है भाई। तो इस समय फैज़ा लमारी को बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ता कि Kylian Mbappe की क्या इमेज रहती है फ्रॉम अ ग्लोबल पर्सपेक्टिव, या फिर Kylian Mbappe की फेस वैल्यू की कितनी पावर रह जाती है, या फिर Kylian Mbappe की रेप्यूटेशन कैसी रहती है ऑन the transfer market. इन चीज़ों के बारे में फैज़ा लमारी को बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ता कि Kylian Mbappe की पॉलिटिकल इमेज या फिर पब्लिक इमेज कैसे रहती है, क्या वो स्पॉइल होती है। फैज़ा लमारी का एक एम है अपने बेटे को सबसे ज़्यादा पैसे बनवा के देना एंड इसलिए वो चाहती है कि वो PSG में रुके। अगर हम एक चीज़ याद करें तो 2022 में एक बहुत ही बड़ा फैक्टर था। हाँ ऑब्वियसली हमें मालूम है कि पॉलिटिकल रीजंस वर there कि Kylian Mbappe क्यों PSG में रुक गया, Emmanuel Macron stepped up, emirs of Qatar stepped up, काफ़ी सारी चीज़ें हुई थी, यह बात हमको मालूम है अच्छी तरीके से। लेकिन दोस्तों यहाँ पर और भी बड़ी चीज़ें हैं। यहाँ पर फैज़ा लमारी भी स्टेप इन करती हैं। फैज़ा लमारी ने वो ऑफर चुना Kylian Mbappe के लिए जहाँ पर उसको ज़्यादा पैसे मिल रहे थे। तो यहाँ पर फैज़ा लमारी भी एक बहुत ही बड़ा you know एक पावर होल्ड करती हैं Kylian Mbappe के ट्रांसफर मूव में जहाँ भी वो जाते हैं। तो यहाँ पर फैज़ा लमारी को आपको पकड़ना पड़ेगा भाई, because उस बंदी ने ना लिटरली real Madrid के सीजन्स बिगड़वाए हैं, लिटरली सीजन्स बिगड़वाए हैं। एंड अगर Kylian Mbappe ये साल भी नहीं आता ना, it is because of this woman right here. वो चाहती है कि उनका उसका बेटा सबसे ज़्यादा पैसा जहाँ कमाए और वहाँ वहाँ ही खुश रहे। उसको ऐसा लगता है कि पैसे में खुशी होती है।
लेकिन वो एक चीज़ बोल रही है कि फुटबॉल पैशन से चला जाता है एंड फुटबॉल में पैशन एक बहुत ही बड़ी चीज़ होल्ड करता है। तो यहाँ पर फैजल हमारी क्या चाहती है अपने बेटे के लिए वो देखना पड़ेगा। But again Kylian Mbappe has to play a very very significant role here in wanting to leave Real Madrid. अभी भाई रात के बारह बज रहे हैं एंड यहाँ पर मुझे न्यूज़ ये निकल कर आई है, रॉड्रिगो फाइज ने ये कमेंट करा है कि यार Kylian Mbappe is going to plan to leave PSG and PSG के साथ वो फाइनली एक मीटिंग करने वाला है to decide to what needs to be done in his future. लेकिन यही कुछ सोर्सेज पहले हमको यही बता रहे थे कि यार पीएसजी के साथ उसकी मीटिंग हो चुकी है एंड कुछ ऐसी सोर्सेज हमको और बता रहे थे कि यार Kylian Mbappe does not want to stay at PSG, Kylian Mbappe wants a 240 million offer from his next club. तो कुछ भी निकल रहा है मीडिया में, मीडिया मिल्क करना चाहती है व्यूज को एंड मीडिया वो राइटफुली सो कर रही है एंड हम प्यारे से इनोसेंट बकरे बकरा बने जा रहे हैं, ठीक है। तो प्रैक्टिकली स्पीकिंग यहाँ पर हमें as you know viewers we need to एक तरीके से consume the right source of news, एक तरीके से राइट न्यूज़ को कंज्यूम करना है हम एज व्यूवर्स एंड साथ ही साथ भाई हमें भाव नहीं देना है ऐसे लोगों को जो कि क्लाउड के लिए व्यूअरशिप चिपका रहे हैं। अभी तुम मुझे बताओ क्या Kylian Mbappe 240 million demand भी करेगा from his next club? Because right now according to different sources उसने तो मीटिंग भी नहीं करी है पीएसजी के साथ इस समय। इस समय तो वो अपनी हॉलीडेज एंजॉय कर रहा है। पीएसजी के साथ मीटिंग करने के लिए उसको पेरिस आना पड़ेगा या फिर पेरिस के डायरेक्टर्स को एम्बापे के पास पहुंचना पड़ेगा। लेकिन क्या ऐसा कुछ हुआ है? क्या हमें इसके बारे में कोई अपडेट मिली है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ है भाई, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। हाँ मुझसे लिख के ले लो, ऐसा कुछ नहीं हुआ है भाई। तो ये सब कुछ भी बेफालतूगिरी चल रखी है इस समय मीडिया में एंड बस you know views grind करने के लिए मीडिया कुछ भी कर रही है। तो एक तरीके से मुझे बस मेरा व्यू पॉइंट पुटअप करना था। एंड क्या मुझे लगता है कि Kylian Mbappe आने वाला है इस सीजन real Madrid में? The answer is very very unlikely. मुझे नहीं लगता कि Kylian Mbappe ये सीजन real Madrid आएगा because फैजल हमारी एक बहुत ही बड़ा you know hold रखती है इन एम्बापेज मूव। क्या एम्बापे का फ्यूचर होगा उसमें उसकी मदर का सबसे बड़ा से रहता है। एंड फैजल हमारी अगर चाहती है कि वो पीएसजी में रुके तो वो पीएसजी में ही रुकेगा because Kylian Mbappe एक बहुत ही आज्ञाकारी बेटा है, ठीक है। तो for those reasons I feel कि अगर एक मूव टू real Madrid होता भी है तो that will be in 2024। Now Real Madrid is becoming a 2024 FC because Alphonso Davies को हम 2024 में ले आएंगे, Kylian Mbappe को हम 2024 में ले आएंगे। तो हम कुछ भी करे जा रहे हैं भाई, we are literally doing anything whatever there is भाई। तो भाई ये थी मेरी Kylian Mbappe के ऊपर न्यूज़। एक पॉजिटिव न्यूज़ लेकर आता हूँ कि Ferland Mendy को शायद से सऊदी अरेबिया से काफ़ी अच्छा ऑफर आने वाला है एंड Ferland Mendy उसके बारे में सोच रहे हैं, Ferland Mendy might leave the club भाई। तो यहाँ पर real Madrid को शायद से एक और लेफ्ट बैक लाना पड़ेगा because आपने कामाविंगा को वापस मिडफील्ड में शिफ्ट कर दिया है। आप चाहते हो कि कामाविंगा आपके लिए एक स्टार्टर बन सके, तो फॉर those reasons आपको एक लेफ्ट बैक एक और लेकर आना पड़ेगा, which means कि आपके पास अल्फोंसो डेविस ही है available on the market because Alphonso Davies के पास सिर्फ एक साल का कॉन्ट्रैक्ट रह गया है एंड यहाँ पर वो फ्री एजेंट हो जाएंगे। तो आपको ना इस बात का बहुत अच्छे तरीके से फ़ायदा उठाना पड़ेगा कंसिडरिंग अल्फोंसो डेविस को I don't think 40 से 50 मिलियन के बीच में, उससे ज़्यादा तो अल्फोंसो डेविस के लिए आस्क नहीं करना चाहिए बायर्न म्यूनिख को। लेकिन बायर्न म्यूनिख ने बहुत सेंसिबल ट्रांसफर्स करे हैं। सादियो माने को 35 मिलियन या 40 मिलियन में पुल ऑफ कर दिया था। I know that has not worked out in their favour, I know that, but again बहुत ही सेंसिबल डील करी थी। लूकस हर्नांडेज को 50 मिलियन में चिपकाया गया है एंड 50 मिलियन में किन मिन जे को लेकर आए हैं, तो एक बहुत ही मैसिव अपग्रेड किया है at the same price point and एक सेंटर बैक को दूसरे सेंटर बैक के लिए रिप्लेस किया, तो एक अपग्रेड की है विदाउट स्पेंडिंग एनी मनी। तो यहाँ पर आपको बायर्न को कूडोज देने पड़ेंगे, the way they handle themselves in the transfer market is absolutely remarkable and उसके लिए आपको बायर्न म्यूनिख को क्रेडिट्स देने पड़ेंगे। लेकिन अगर यहाँ पर सवाल उठता है अल्फोंसो डेविस का, I don't think so Bayern Munich would want him to you know keep him on the transfer market. Obviously Bayern Munich को भी पैसे कमाने हैं, बायर्न म्यूनिख भी चाहती है कि वो अपग्रेड करे एंड ऑब्वियसली वहाँ पर भी एक ट्रांजिशनल फेज चल रहा है एंड इसलिए वो प्लेयर्स को हटा भी रहे हैं, ये बात हमको मालूम है। लेकिन क्या Alphonso Davies will be available on the market, that is very very debatable debatable. तो honestly at this very point हम कुछ नहीं कह सकते क्या होने वाला है। रियल मैड्रिड की ट्रांसफर स्ट्रेटेजी, ट्रांसफर मार्केट बहुत अनप्रेडिक्टेबल होने वाली है। We are practically relying on one player and again हमने सेम मिस्टेक बार बार दोहराई है एंड हम फिर से दोहरा रहे हैं। हमारा पूरा का पूरा फोकस शिफ्ट हो चुका है टुवर्ड्स Kylian Mbappe. हमारी और क्या नीड्स है, हमें कहाँ कहाँ और अपडेट करनी पड़ेगी अपनी टीम को, कहाँ अपग्रेड करनी पड़ेगी, वो हम देख भी नहीं रहे हैं एट दिस पॉइंट। तो that is a very very big problem for Real Madrid. किस तरीके से हम उसको डील करते हैं, that is also a problem for Real Madrid because इस समय हमारा दिमाग सिर्फ Kylian Mbappe की तरफ है एंड बस हम वहीं पर ही लीन है। We are only leaning towards Kylian Mbappe. हम एक और लेफ्ट बैक को ऐड करने का नहीं सोच रहे, हम एक और राइट बैक को ऐड करने का नहीं सोच रहे। एंड हाँ, तो coming back to Ferland Mendy, भाई कार्लो एंचेलोटी को चाहिए कि Ferland Mendy रोके उसके टीम में। कार्लो एंचेलोटी Ferland Mendy के साथ एक मीटिंग हेल्ड करना चाहता है एंड वहाँ पर डिस्कस करना चाहता है Ferland Mendy अपने फ्यूचर के साथ क्या करे। लेकिन Ferland Mendy एक बहुत ओपन तरीके से फ्यूचर को एक्सेप्ट कर लेगा अगर सऊदी अरेबिया से उसके लिए एक बहुत बड़ा ऑफर आ जाता है and he will happily move to Saudi Arabia. तो वो भी देखने वाली बात होगी भाई कि क्या होता है Ferland Mendy के साथ। I would be happy if he leaves because honestly मुझे ऐसा नहीं लगता कि Ferland Mendy is adding a lot to the club. So for those reasons I feel कि उसको जाना चाहिए because he is after the money, clearly दिख रहा है। रियल मैड्रिड से भी वो एक सिग्निफिकेंट पे राइज की डिमांड करता है। Real Madrid on the other hand नहीं चाहती कि वो उसकी सैलरी बढ़ाए, तो वहाँ पर I think uh, एक बहुत ही नो नो हो जाएगा एंड पार्टी में क्रिस क्रॉस हो जाएगा, विच मीन्स कि Ferland Mendy अपना कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंड नहीं करेगा। सो फॉर दोज रीजंस मुझे लगता है कि Ferland Mendy जाने वाले हैं। With this year, I think I'd like to end the video. If you watch it to the end, Hala Madrid, y nada más, hasta el final. Vamos Real. Sí.